उसके बहुत सारे फायदे हैं, सबसे commonly used approach is posterior, जब उसका शुरुवात हुई थी तो बहुत लंबा cut होता था, सारी muscles back की cut होती थी और फिर surgery होती थी, अब जब हम advanced technique से posterior approach करते हैं, तो उसके बहुत सारे फायदे हैं, because number of muscles which are being cut are very less, आपका जो muscle cut होता हो आपके रेपेर होता है, और surgery बहुत predictable है, और साथ ही साथ यह extensile approach है, इसका मतलब होता है, कि अगर मुझे अपने cut को लंबा करना है, नीचे की तरफ और extend करना है, किसी भी कारण से, या उपर की तरफ extend करना है, तो posterior approach में बहुत easily possible है,